हाँ तो हम कहाँ पे थे? हम टॉपिकल ड्रग्स पढ़ा रहे थे, ठीक है। टॉपिकल ड्रग्स हमारे पास कौन कौन से ड्रग्स होते हैं? ऐसे ड्रग जिनको हम कहाँ पे इस्तेमाल करते हैं, drug applied on skin also known as topical drugs. First of all, topical drug is further divided into many types, like topical drug used on oral cavity, on GIT, on rectum and anal canal, and on, uh, eye, ear, nose, and on bronchi and on vagina, urethra, skin, ठीक है। इन पे हमने क्या करना है, टॉपिकल ड्रग्स इनके मेनी टाइप्स है, तो हर एक टाइप अभी क्या करो आप इनकी तवज्जो से सुनो। जैसे मैंने कहा कि ओरल कैविटी तो टॉपिकल में नहीं आते, लेकिन ओरल कैविटी के अंदर हमारे साथ क्या होता है, वहाँ पे भी हमारे साथ स्किन होता है, जैसे ज़बान है, लिप्स वगैरह है। आ, तो बाज़ औक़ात किसी को खांसी होता है तो उनके लिए एक टेबलेट इस्तेमाल किया जाए, उस टेबलेट का नाम क्या है, ट्रकी फॉर कफ। ये क्या कर लेते हैं, मुंह में प्रोड्यूस, प्रोड्यूस कूलिंग, ये कूलिंग पैदा कर लेते हैं, जिसकी वजह से जो ओरल कैविटी की जो स्किन है वो नॉर्मलाइज हो जाते हैं। बाज़ औक़ात इस तरह हो जाता है कि हमारे साथ मुंह में ईस्ट इन्फेक्शन हो जाता है। क्या हो जाता है? ईस्ट इन्फेक्शन। ईस्ट इन्फेक्शन हमारी जितनी भी ईस्ट वगैरह है, ठीक है, वो वहाँ पे इन्फेक्शन काज कर लेते हैं, जिसकी वजह से आपका ज़बान या काफ़ी सफ़ेद हो जाता है, या आपकी जो लिप्स वगैरह होते हैं, या बकल मसल जो है जो साइड पे होते हैं, वहाँ पे कोई सफ़ेद सफ़ेद फॉर्म की चीज़ें पैदा हो जाते हैं, ठीक है। और वो क्या होते हैं, ईस्ट इन्फेक्शन होते हैं। इनकी पिक्चर में दिखाऊंगा। हाँ, तो उनके लिए हम एक किस्म की क्रीम इस्तेमाल करते हैं या ऑइंटमेंट इस्तेमाल करते हैं, कौन से फॉर्म में, अगेंस्ट ईस्ट इन्फेक्शन के लिए, जिसे क्या कहते हैं, नेस्टाटिन। नेस्टाटिन की फॉर्म में ये हमारे साथ होते हैं, जो हम ईस्ट इन्फेक्शन के अगेंस्ट यूज़ करते हैं। कहाँ पे, ओरल कैविटी में। इसके अलावा बाज़ औक़ात क्या हो जाता है, ओरल कैंडिडाइटिस हो जाता है, ओरल मुंह में फंगस इन्फेक्शन हो जाते हैं। कौन से इन्फेक्शन हो जाते हैं, ओरल, ओरल कैंडिडाइटिस, ठीक है। हाँ, ये हमारे साथ क्या, ये एक आ, क्या कहते हैं, फंगस इन्फेक्शन है। क्या है, फंगस ये हमारे साथ फंगस इन्फेक्शन जो क्या कर लेते हैं, ओरल कैविटी में एक फंगस वगैरह पैदा पैदा कर लेते हैं और ये इन्फेक्शन हो जाते हैं। तो इनके लिए क्या इस्तेमाल किए जाते हैं? इनके लिए हमारे साथ एक क्रीम है जिसे क्या कहते हैं, अभी देखो किसी के मुंह में अगर आ, क्या हो रहा, ओरल कैंडिडाइटिस हो गए, वहाँ पे कोई सफ़ेद सफ़ेद वो पैदा हो गए, ठीक है, छाले फॉर्म में, यानी फंगस हमेशा सफ़ेद फॉर्म इन्फेक्शन होता है, ठीक है। हाँ, वहाँ तो हमने कौन सा लोशन या क्रीम इस्तेमाल करना है जिसे क्या कहते हैं, क्लोट्रिमाजोल। तो अभी आप सबके लिए प्रिस्क्राइब कर सकते हैं कि क्लोट्रिमाजोल जो है ये क्रीम है किसके लिए, कैंडिडाइटिस फंगस इन्फेक्शन के लिए। हाँ, बाज़ औक़ात इस तरह हो जाता है कि हमारे साथ क्या होता है, पेन होता है दांत में या मुंह के कोई मसूड़ वगैरह गम जहाँ पे पेन वगैरह होते हैं, तो इनके लिए एक नशा और चीज़ें इस्तेमाल किए जाते हैं जिसे क्या कहते हैं, लिग्नो केन हाइड्रोक्लोराइड, ठीक है, फाइव परसेंट। हाँ, तो ये हमारे साथ क्या होता है, फाइव परसेंट लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड होते हैं। कब? जब आपकी मुंह में पेन हो या जो हमारे साथ टीथ है, ठीक है, टूथ वगैरह या गम्स वगैरह जहाँ पे यानी पेन इन्फेक्शन हो मुंह में, तो ये हमारे साथ जो लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड फाइव परसेंट होती है ये स्प्रे फॉर्म में मौजूद होती हैं। कौन से फॉर्म में? स्प्रे फॉर्म में मौजूद होती हैं और उनको अपने मुंह में स्प्रे करना है जिसकी वजह से ये वगैरह क्या होंगे, वो पेन नॉर्मल है। अगर पेन काफ़ी ज़्यादा हो तो लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड को आपने टेन परसेंट यूज़ करना है इसी स्प्रे फॉर्म में। और ये हमारे साथ क्या है, टॉपिकली एनेस्थेटिक ड्रग्स है। क्या है? टॉपिकली, ये इस ड्रग को हम क्या कहते हैं, टॉपिकली एनेस्थेटिक ड्रग्स। एक होता है एनेस्थेटिक, एक होता है analgesic. Analgesic used after pain, analgesic analgesic used after pain, यानी आपको पेन हो गए तो आपने एनाल्जेसिक इस्तेमाल करना है और उस प्रोसेस को क्या कहेंगे, एनाल्जेसिया। एक होता है anaesthetic, anaesthetic drugs used before pain, used before pain मतलब क्या है साथ इसको हमने पेन से पहले इस्तेमाल करना है। तो अब कम बिफोर सर्जरी, कोई सर्जरी कर रहा हो, ठीक है, आवाज़ आ रहा है, कुछ समझ आ रहा है आप लोगों को या मैं वैसे स्टार्ट हूँ? हेलो,
Yes sir.
अच्छा हाँ।
आ रही है सर।
ठीक है ठीक है। हाँ तो टॉपिकल एनेस्थेटिक ड्रग एनेस्थेटिक जब भी आप सुन लो तो समझ लो कि इसको हमने पेन से पहले करना है। अभी एक बंदा है वो दांत निकलवा रहा है तो इस टॉपिकल एनेस्थेटिक को हमने इस्तेमाल करना है। पूरे जिस्म को तो हमने बेहोश नहीं करना है। हाँ तो हमने स्प्रे फॉर्म में या कोई जेल फॉर्म में, इंजेक्शन फॉर्म में हमने टॉपिकल, यहाँ पे क्या लिखे टॉपिकल, टॉपिकल जिसके साथ लिखा होगा तो आप लोग समझ लो कि ये हमारे साथ स्किन के ड्रग्स है जिसको हमने स्किन पे लगाना है। तो वहाँ पर जब दांत निकाला जाता है तो वहाँ पे सिर्फ स्किन को एनेस्थीसिया दिया जाता है। Anaesthetic drug and process also known as anaesthesia. समझ आ गया? हाँ, ये जनरल इंफॉर्मेशन था। हाँ, तो अभी समझ आ गया ओरल टॉपिकल ड्रग्स का। इसके बाद इसके बाद क्या होता है? इसके बाद ये है हमारे साथ कि कुछ ड्रग्स है जिसको हमने जीआईटी में इस्तेमाल करना है, लेकिन हो हो भी क्या होंगे? टॉपिकल होंगे। तो आप कहोगे कि ये आप क्या कह रहे हो कि आपने तो कहा था कि टॉपिकल को हम स्किन पे इस्तेमाल करते हैं, लेकिन यहाँ पे आप जीआईटी में क्यों इस्तेमाल करते हो? हाँ, तो जीआईटी, ठीक है, जीआई ट्रेट, लेकिन क्या होगा? टॉपिकल। हाँ, तो जब भी टॉपिकल समझ जहाँ पे देख लो तो आप बस समझ लो कि ये स्किन में होगा, ठीक है, स्किन पे। बाज़ औक़ात इस तरह हो जाती है कि कोई क्या करता है, यानी सर्जरी करता है। कहाँ की सर्जरी वो करेगा? वो हमारे साथ सर्जरी करेगा इंटेस्टाइन की, ठीक है। बाज़ औक़ात क्या होता है, सर्जरी होता है इंटेस्टाइन का। कहाँ का? हमारे साथ इंटेस्टाइन की सर्जरी होता है। हाँ, पहले ये भी बताऊँ, G T topical as a tablet, as a tablet which is not used, sorry, which is not absorbed, not absorbed, ठीक है। ये हमारे साथ एक टेबलेट होंगे, लेकिन ये एब्जॉर्प्शन स्मॉल इंटेस्टाइन में नहीं होगा। एक बंदा है, उसका स्मॉल इंटेस्टाइन ये का क्या हो रहा है, सर्जरी हो रही है, तो यानी वो तो दो एक दिन पहले या दो दिन पहले क्या होते हैं, उस पर खुराक वगैरह बंद कर दिए जाते हैं, ठीक है। जब खुराक वगैरह बंद कर दिए जाते तो उसके जब इंटेस्टाइन का सर्जरी हो रही है, ठीक है, तो उसे हमारे साथ जे टी टॉपिकल टेबलेट दिए जाते हैं, तो वो हमारे साथ एब्जॉर्प्शन उसकी नहीं होगा। वो क्या कर लेते हैं, वो हमारे साथ जो स्मॉल इंटेस्टाइन के पोर्स वगैरह होते हैं उनको बंद कर लेते हैं, क्योंकि ताकि वहाँ पे इन्फेक्शन काज ना हो जाए। For what? For sterilization of gut, ठीक है। जो हमारा गट है, ठीक है, इंटेस्टाइन वगैरह जिसे कहते हैं, ठीक है, बिफोर सर्जरी, बिफोर सर्जरी, तो सर्जरी से पहले क्या हो जाते हैं, उन गट्स की स्टेरिलाइजेशन हो जाती है, इन्फेक्शन से उसे खाली कर दिया जाता है, तो उसके बाद उनकी सर्जरी स्टार्ट होता है और वहाँ पे एब्जॉर्प्शन वगैरह नहीं होगा, ताकि सारी जो गट्स है वहाँ पे जो इन बैक्टीरिया वगैरह जो है उनकी सबकी स्टेरिलाइजेशन साफ हो जाए। हाँ, तो ऐसे जब हम ड्रग इस्तेमाल करेंगे उसे हम जी I T topical drugs कहेंगे। ये टेबलेट फॉर्म में होता है, इनकी एब्जॉर्प्शन गट में नहीं होता। For what purpose use is used for sterilization of gut before surgery. तो इनका एग्जाम्पल हमारे साथ क्या है, इनका एग्जाम्पल हमारे साथ है न्यूमाइसिन। क्या है? न्यूमाइसिन। ये न्यूमाइसिन हमारे साथ क्या है, ये एंटीबायोटिक है और वहाँ पे क्या कर लेते हैं, स्टेरिलाइजेशन कर लेते हैं। कहाँ पे? गट में। हाँ, तो ये अभी समझ आ गया कि ये टॉपिकल है। दूसरी बात ये है कि हमारे साथ रेक्टल एंड एनल केनाल में हम कुछ ड्रग्स को इस्तेमाल करते हैं। कहाँ पे? रेक्टल और sorry rectal and anal canal. हाँ, यानी रेक्टल जो है वहाँ पे जब हम कोई क्रीम वगैरह या जो चीज़ हम वहाँ पे इस्तेमाल करते हैं, ऐसा ड्रग जो हम उसे रेक्टम में, what is rectum? Rectum is the second last part of the large intestine and anal is the first, anus is the first part and canal also known as anal canal, and the anal anal canal में जब कोई इन्फेक्शन हो जाए, वहाँ पे जो चीज़ हो जाए, तो उनके लिए जब हम कोई मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं, ड्रग्स इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, तो उनको हम क्या कहेंगे? Administration of drug definition, Administration of drug used in rectum and anal canal called enema. उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम एनिमा कहेंगे। तो अभी आपको समझ आ गए कि हमारे साथ जो ड्रग रेक्टम में इस्तेमाल करती उन ड्रग का मेन नाम क्या होगा? Enema. Enema is further divided into two types. अभी हमारे साथ एनिमा के और अकसाम है। आपने तो हमें बता लिया कि ऐसे ड्रग जो हम एनिमा इस्तेमाल करते हैं उसे एनिमा कहते हैं, लेकिन कुछ और भी हो जाए, ठीक है। बाज़ औक़ात इस तरह हो जाता है, जो हम एक ड्रग है उसका नाम क्या है? एवोकेंट एनिमा। एवोकेंट एनिमा एक टाइप्स है किसका? एनिमा का है। और हम जब इसको इस्तेमाल करते हैं, कब इस्तेमाल करेंगे, किस चीज़ के लिए इस्तेमाल करेंगे? For for evacuation of bowels, for evacuation of bowel, ठीक है। जब हम एवोकेशन किसे कहते हैं? निकलने को कहते हैं, ठीक है। जब हम एक बाउल की एवोकेशन करते हैं, ठीक है, तो उनके खिलाफ जो ड्रग इस्तेमाल होगा उसे एवोकेंट एनिमा ड्रग्स कहते हैं। कब इस्तेमाल करना है इसको? हमने कॉन्स्टिपेशन में इस्तेमाल करना है। कम इस्तेमाल करें, इनका एग्जांपल क्या है? एवोकेंट एनिमा, ठीक है। जब हम उसको इस्तेमाल किए तो हमारे साथ है कॉन्स्टिपेशन, यानी जब किसी को कब्ज़ वगैरह हो, ठीक है। कॉन्स्टिपेशन किसे कहते हैं? कब्ज़ को कहते हैं, ठीक है। जब किसी को कब्ज़ वगैरह हो तो वहाँ पर हम एवोकेंट एनिमा इस्तेमाल करते हैं for the evacuation of bowel. हाँ, तो इनमें क्या होता है इस एवोकेंट एनिमा में? ये हमारे साथ होता है soap water enema. Evacuant enema का जो मेन ड्रग्स हो गए जिसको हमने ये इनका एक टाइप एवोकेंट एनिमा, तो अभी बड़ा जैसे एनिमा इसका मेन नाम हो गए तो उसमें एवोकेंट एनिमा आ गए। इस तरह एवोकेंट एनिमा में जो हम ड्रग इस्तेमाल करें उनमें क्या चीज़ होते हैं? उसमें होता है सोप वाटर एनिमा। हाँ, सोप किस चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है वहाँ पे? Soap act as a lubricant Act as a lubricant and water क्या करेगा? स्टिमुलेट द रेक्टम वाटर क्या करेगा? स्टिमुलेट द रेक्टम हाँ एवोकेंट एनिमा में दो चीज़ें होती हैं सोप वाटर एनिमा सोप क्या कर लेते हैं? वहाँ पर लुब्रिकेशन प्रोवाइड कर लेते हैं, ठीक है? उसे लुब्रिकेंट आयली फॉर्म में लुब्रिकेशन उनके प्रोवाइड कर लेते हैं। हाँ उसमें वाटर भी होते हैं वाटर क्या कर लेते वो रेक्टम को स्टिमुलेट कर लेता है। क्या कर लेते हैं? स्टिमुलेट कर लेते हैं, जिसके नतीजे में क्या होगा? फॉर एवोकेशन ऑफ बावल तो क्या होगा? बावल की एवोकुलेशन स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है? और इसी तरह हमारे साथ एक कंस्टिपेशन का ट्रीटमेंट हो जाएगा। बाज़ औक़ात इस तरह होता है, क्या? बाज़ औक़ात कि वहाँ पे अल्सर हो जाता है। कहाँ पे? इसका दूसरा टाइप है एनिमा का, जिसे क्या कहते हैं? रेटिनेशन एनिमा। रेटिनेशन एनिमा किसे कहते हैं? बाज़ औक़ात हो जाता है अल्सरेटिव कोलाइटिस। क्या हो जाता है? फॉर एग्जांपल अल्सरेटिव कोलाइटिस। हाँ अल्सर यानी हमारे साथ जो कोलन है, कोलन किसे कहते हैं? लार्ज इंटेस्टाइन को कहते हैं, ठीक है। कोलन है, वहाँ पे क्या हो जाते हैं? कोलाइटिस। जब भी किसी के पीछे I T S आ जाए तो वो क्या शो करेगा? इन्फ्लेमेशन। तो वहाँ पे हो जाते हैं कोलाइटिस। जब कोलाइटिस कोलन में जब इन्फ्लेमेशन हो जाए किसका? अल्सर का, उसे नाम क्या दिया जाता है? अल्सरेटिव अल्सरेटिव कोलाइटिस, ठीक है। वहाँ पे अल्सर हो जाता है। तो जब वहाँ पे अल्सर हो जाते हैं तो हमने Topical ड्रग्स यूज़ करने हैं, लेकिन Topical ड्रग्स में हमने क्या इस्तेमाल करना है? कौन से टाइप के? Rectal and anal canal. Anal canal में हमने किसका एनिमा, एनिमा का हमारे साथ कौन सा टाइप है? रेटिनेशन एनिमा। और रेटिनेशन एनिमा में क्या हुआ है वहाँ पे? वहाँ पे हुआ है अल्सरेटिव कोलाइटिस। तो इसके खिलाफ जो हम ड्रग इस्तेमाल करेंगे उसे क्या कहते हैं? Retination enema. In which form? Example इस ड्रग का क्या होगा हमारे साथ है मिथाइल प्रीडिनोलोन।
सोलिन, यहाँ पे फिर लिखूंगा मिथाइल प्रेडनिसोलोन, ठीक है। तो ये हमारे साथ क्या है, एक ड्रग्स होंगे जिसको हमने अल्सरेटिव कोलाइटिस में इस्तेमाल करना है, लेकिन रेटिनेशन एनिमा का। हाँ, बोर तो नहीं हो रहे हो? हेलो हेलो,
नहीं सर, नहीं sir.
No sir, no sir, keep it up, keep.
हाँ, दूसरा तीसरा हमारे साथ कौन सा फॉर्म होगा? एक बाज़ औक़ात हाँ एवोकेट एनिमा जो होते हैं, ठीक है, वो तो लिक्विड फॉर्म का हुआ, ठीक है। बाज़ औक़ात एक किस्म की और चीज़ें होती है जो हम कॉन्स्टिपेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं और उसका नाम क्या है, एज ए सपोजिटरी। हाँ, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ड्रग, ये भी कॉन्स्टिपेशन के लिए यूज़ होता है, लेकिन डिफिनीशन को देखो, administration of drugs in solid form, वो भी हमारे साथ कॉन्स्टिपेशन के लिए था, लेकिन soap water enema liquid form में था। ये सपोजिटरी जो होता है, ठीक है, ये हमारे साथ बिल्कुल इस तरह होता है। अब देखो, हाँ, सपोजिटरी जो होते हैं ये भी हमारे साथ एनिमा का एक टाइप है, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ड्रग, ठीक है, administration of drug in solid form, ये भी एनिमा है लेकिन सॉलिड फॉर्म में है। ये किस तरह होगा, इसका शक्ल देख लो, ठीक है, इसका जो शेप है बिल्कुल इस तरह है, ठीक है, ठीक है, ये सॉलिड फॉर्म में होता है, बिल्कुल इसी तरह होता है, और इसको अपने रेक्टम में इस्तेमाल करना है, ठीक है। ये खुद ब खुद वहाँ पे क्या हो जाता है, यानी डिज़ोल्व हो जाता है, ठीक है। हाँ, तो कब इस्तेमाल करना है इसको अपने कॉन्स्टिपेशन में, कॉन्स्टिपेशन में सपोजिटरी इसे कहते हैं, ठीक है। हाँ, और उसके बाद ठीक है, ये हमारे साथ क्या हो गया, rectal and enema, sorry rectal and anal canal, administration of drug used in rectum also known as enema. Enema is divided into three type. First of all, evacuant enema, retention enema and Suppository evacuant enema for evacuation of bowel used for constipation present in soap water enema in liquid form. Act soap act as a lubricant and water act stimulate the rectum. Retention enema used in ulcerative colitis, inflammation of the colon. In which form ये होगा हमारे साथ? मिथाइल प्रेडनिसोलोन में होगा। हाँ, उसके बाद हमारे साथ सपोजिटरी फॉर्म में होती है administration of drug into a solid form, ठीक है। और ये हमारे साथ क्या होगा, इसको हम कंस्टिपेशन में इस्तेमाल। अभी अगर आप लिपिनकॉट की बुक को देख लो, वहाँ पे सिर्फ टॉपिकल का नाम लिखा हुआ है कि हमारे साथ एक किस्म की ड्रग्स है जो क्या है, सिर्फ टॉपिकल है। ना वहाँ पे उनकी डेफिनेशन, ना वहाँ पे ये लिखा है कि ये स्किन में इस्तेमाल होते हैं, कुछ भी नहीं लिखा हुआ होता है, ठीक है। तो इस वजह से मैं दो बुक इस्तेमाल के आपको बता रहा हूँ। तो टॉपिकल इतना बड़ा है, वसी है, और हम अगर लिपिनकॉट सिर्फ इस्तेमाल करें तो हम इन चीज़ों से क्या होंगे, बेखबर होंगे, क्योंकि ये लिपिनकॉट में नहीं है। तो हमने सब कुछ जाने। देखो ये अभी किम कितनी कीमती बातें थी, ओरल कैविटी के कितने थे, जीआईटी के, यानी अगर हम सर्जरी वगैरह किसी डॉक्टर के पास हो गया, अगर वो सर्जरी कराओगे आपको कहेंगे कि नियोमाइसिन यहाँ पे यूज़ करो, उनको दे दो, तो आपको नियोमाइसिन का इस्तेमाल का पता नहीं होगा, क्योंकि वो जीआईटी टॉपिकल है जिसके अब्जॉर्प्शन हमारे साथ तो इंटेस्टाइन में नहीं होगा, ठीक है। हाँ, ये सिर्फ आज टॉपिकल ख़त्म करते हैं, ठीक है। तो जो बाकी है उनको हम कल पढ़ेंगे, ठीक है। हाँ, टॉपिकल में हमारे साथ आई भी आ जाता है, आई, ईयर, नोज, ठीक है, आई, ईयर, नोज। हाँ, कुछ ऐसे टॉपिकल ड्रग्स है, ठीक है, जो हम आई में इस्तेमाल करते हैं, ईयर में इस्तेमाल करते हैं, नोज़ में इस्तेमाल करते हैं। अभी तो समझ आ रहा होगा ये सिर्फ स्किन के लिए है टॉपिकल, ठीक है। हाँ, और लोकलाइज का भी समझ आया होगा, यानी वो हम ना तो खाते हैं ना वो क्या करते, लेकिन बाहर से ये चीज़ें ज़्यादातर इस्तेमाल होती हैं। तो ज़्यादातर हम अगर आई में कोई चीज़ डालते हैं तो ये हमारे साथ कौन से फॉर्म में होता है, ड्रॉप फॉर्म में होते हैं, ठीक है। ईयर में हमारे साथ ड्रॉप फॉर्म में होते हैं, नोज़ का हमारे साथ ज़्यादातर स्प्रे फॉर्म में होते हैं ड्रग्स, ठीक है, जो हम इस्तेमाल करते हैं कहाँ पे, आई में। हाँ आई में हम ऑइंटमेंट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। वो जो पेनिसिलिन का सुर्ख लोशन होते हैं जो आई में छोटे बच्चों के लिए इस्तेमाल किए, ये किसकी वजह से होते हैं? ये हमारे साथ होते हैं इन्फेक्शन के लिए, एलर्जी की कंडीशन में इसको आ, हम इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन ये हमारे साथ जो main eye and ear drop है जिसे क्या कहते हैं, जेंटामाइसिन, ठीक है। ये किसके लिए होता है? Eye and ear for infection, ठीक है। ये हमारे साथ एक किस्म की एंटीबायोटिक है, ठीक है, जो किसके लिए यूज़ होते हैं? आई ईयर नोज का स्प्रे फॉर्म में होते हैं। आपने जेनोसिन भी दिया होगा या आपने और स्प्रे होते हैं जो नाक में कर लेते हैं छोटे बच्चों को, ठीक है। हाँ तो नोज़ के लिए हम स्प्रे फॉर्म में Topical ड्रग्स इस्तेमाल करेंगे, ड्रॉप में इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, इन फॉर्म में ईयर को भी ये सब आई, तो ये हमारे साथ टॉपिकल में आते हैं। ये रूट इस वजह से होता है कि आपको एक चीज़ का पता होना चाहिए कि ये हम कहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। हाँ, दूसरी बात यह है कि हम बाज़ औक़ात वेजाइना में इन्फेक्शन हो जाते हैं। कहाँ पे? हमारे साथ वेजाइना में इन्फेक्शन हुआ, जिसे क्या कहते हैं, वेजाइनल कैंडिडाइटिस। क्या कहते हैं? कैंडिडाइटिस। वेजाइनल कैंडिडाइटिस हमारे साथ एक फंगस इन्फेक्शन है, ठीक है, जो वहाँ पे होते हैं। तो इसके लिए हमने क्या इस्तेमाल करना है? इसके लिए हमने क्रीम, ठीक है, हाँ, इनके लिए हमने टेबलेट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उस वो टेबलेट जो होते हैं, ठीक है, वो टेबलेट वो तो हमने ओरली खाने हैं, ठीक है, यानी सिस्टमिक के ज़रिए। लेकिन जो टॉपिकल होगा वो क्रीम फॉर्म में है, ठीक है, लोशन फॉर्म में है, ठीक है, तो इसके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। हाँ, इनके अलावा हमारे साथ इनकी पिक्चर मैं दिखाता हूँ, ठीक है, ये लो Topical ड्रग्स की। दूसरी बात यह है कि बाज़ औक़ात यूरेथ्रा जो होते हैं, ठीक है, urethra the external part of the female sorry male reproductive system, external part of the male reproductive system also known as a urethra, वहाँ पे बाज़ औक़ात इन्फेक्शन हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? इन्फेक्शन हो जाती है। तो इन इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए हमारे साथ जो लिग्नो उन्हीं उस दर्द को कम करने के लिए, ठीक है, उस दर्द को कम करने के लिए लिग्नोकेन जेल होता है। क्या होता है? लिग्नोकेन जेल। और वहाँ पे जो सूजक होगा, जो कुछ होगा, वो हमारे साथ क्या होगा, वो नॉर्मलाइज होगा।
हाँ तो हमारे साथ ज़्यादातर हम स्किन रह गया। क्या है? ये ऊपर स्किन, ठीक है, जो हम बाहर का हमारा जो स्किन है, यानी सब कुछ हमने पढ़ लिया, लेकिन ये स्किन रह गई। इस स्किन के लिए जो हम, जो मेडिसिन इस्तेमाल किए जाते हैं, वो हमारे साथ ऑइंटमेंट फॉर्म में भी होते हैं, क्रीम फॉर्म में भी होते हैं, ठीक है, लोशन फॉर्म में भी होते हैं, पाउडर भी होते हैं, ठीक है, पाउडर। ये हमारे साथ क्या है? ये सारे हमारे साथ टॉपिकल ड्रग्स है। ये फंगस इन्फेक्शन बाज़ औक़ात होता है ये पाँव की उंगलियों के दरमियान, ठीक है, आ, या और जगह, तो वहाँ पर हम कौन सा क्रीम इस्तेमाल करते हैं? क्लोट्रिमाजोल, क्लोट्रिमाजोल ये फंग, एंटी फंगल इन्फेक्शन क्रीम है। तो ये हमारे साथ क्या हुआ? टॉपिकल, ठीक है।